बच्चों, इंग्लिश के पेपर का सॉल्यूशन मतलब englishwalesir। तो आपके englishwalesir आज आपके लिए लेटर का सॉल्यूशन लेकर आए हैं। आज के वीडियो में आपको Letters का फुल सॉल्यूशन मिल जाएगा, यानी आज का वीडियो आपके लिए एक रामबाण वीडियो साबित होगा। तो देखिए, आज के वीडियो में मैं लेटर के बारे में तीन बात करूंगा। सबसे पहली बात, Letters के टाइप्स क्या होते हैं, ये कितने प्रकार के होते हैं, ये आपके सामने लिखा हुआ है, अभी थोड़ा और एक्सप्लेन कर दूंगा। दूसरी बात, Letters को लिखने के फॉर्मेट क्या है, अर्थात कौन सी चीज कहां लिखी जाती है, और ये सबसे जरूरी चीज है। अगर आपका फॉर्मेट भी सही है ना तो भी आपको कुछ एक नंबर मिल जाते हैं। फॉर्मेट मस्ट चीज है, जरूरी है। तीसरी बात है जिसके लिए आप मेरे वीडियोस पे आते हो, जिसके लिए मैं फेमस कर दिया आपने, Fix lines, यानी एग्जाम में आने वाले जो सबसे जरूरी लेटर हैं वो पता है कि official Letters होते हैं और उनकी फिक्स लाइन क्या है। हालांकि इस चीज पर मैं एक वीडियो बना चुका हूं और बहुत जल्दी आपने उस वीडियो को बहुत फेमस कर दिया, यानी कुछ एक महीने में वो मिलियन में चली गई। लेकिन उसमें एक चीज अधूरी थी, यानी कि जो official Letters हैं इनमें हम किसी ऑफिसर के सामने, किसी अधिकारी के सामने अपनी कोई समस्या रखते हैं। अब समस्या दो तरह की हो सकती है, किसी बैड सिचुएशन, यानी आपके गली मोहल्ले में कोई खराब स्थिति है, कोई ऐसी प्रॉब्लम है कि भाई सफाई नहीं हो रही है, इलेक्ट्रिसिटी नहीं आ रही है, तो एक बैड सिचुएशन हो गई, उसके लिए फिक्स लाइन। उसके अलावा समस्या किसी पर्सन के प्रति भी हो सकती है, मतलब कोई कर्मचारी जो ठीक से काम नहीं करता, उसका आ गया तो है तो ऑफिशियली और है प्रॉब्लम का ही, लेकिन प्रॉब्लम किसी स्थिति से नहीं है, किसी व्यक्ति विशेष से है, किसी पर्सन से है, तो उसके लिए फिक्स लाइन आपको मिल जाएंगी। साथ में letter to editors का फॉर्मेट भी, और ये जो फिक्स लाइन है मैं बताऊंगा किस तरह से letters to editor में भी फिट हो सकती है, मतलब काफी सारी चीजें हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली बात, Letters जिनको हिंदी में बोलते हैं पत्र, ये मोटा मोटा दो तरह के होते हैं। सबसे पहले होते हैं informal letter, अनौपचारिक पत्र, अर्थात ऐसे पत्र जो अपने घर वालों, माता पिता, भाई बहन तथा मित्र, फ्रेंड्स आदि को लिखे जाते हैं। इनका फॉर्मेट अलग होता है। इस पे मैं इसी चैनल पे वीडियो दे चुका हूं, आप जाके चेक कर सकते हैं। अच्छा, वीडियो चेक करने का तरीका क्या है, सीधा सा है, informal letter englishwalesir, वही वीडियो आ जाएगी, ठीक है। अब official Letters fix line englishwalesir, वो वीडियो आ जाएगी, ठीक है। तो ये तो हो गए। अब इनका वीडियो अलग होता है, अलग फॉर्मेट होता है, अलग से मैंने चर्चा की है, आज के वीडियो में कोई चर्चा नहीं की जाएगी। दूसरे है फॉर्मल लेटर। अच्छा, एक चीज और मैंने नोटिस की है, जो छोटी क्लास होती है ना, जैसे 9 10th 11th, तो वहां तक तो मोस्ट ऑफ दो लेटर आते हैं ऑप्शन में, मतलब अथवा में एक ये आएगा और ये क्या आएगा, लेकिन 12th क्लास में ज्यादातर फॉर्मल लेटर ही चलते हैं, ठीक है। तो लेटर दो तरह के हो गए, इनफॉर्मल और फॉर्मल। जो फॉर्मल लेटर है वो अधिकारियों को लिखे जाते हैं। ये अगेन चार तरह के हैं जो कि 12th क्लास में है। सबसे पहले official Letters, अर्थात अपनी समस्याओं को लेकर अधिकारियों को लिखे जाने वाले पत्र, इनको हम कंप्लेंट लेटर भी कहते हैं, शिकायती पत्र भी कहते हैं। और एग्जाम में ज्यादातर यही पूछे जाते हैं, मतलब अपन कह सकते हैं कि सबसे ज्यादा चांस इनके बनते हैं। उसके बाद आते हैं Letters to editors, यानी किसी अखबार के संपादक को पत्र लिखना। यह भी इससे जुड़ा हुआ ही है, कोई अलग नहीं है। यानी आपके गली मोहल्ले में, आपके शहर में, आपके टाउन में कोई समस्या है तो आप डायरेक्ट किसी अधिकारी को पत्र लिख रहे हो, या फिर वो नहीं सुन रहा है तो फिर आप संपादक को भी लिख सकते हो अपनी समस्या के लिए पत्र। तो ये कोई खास थोड़े सा चेंज है, कोई ज्यादा बड़ा चेंज नहीं है।
तीसरे होते हैं business letters, व्यापारिक पत्र। ये बाजार के पत्र हैं, यानी एक दुकानदार किसी होलसेलर को पत्र लिखे या किसी फर्म को पत्र लिखे, किसी सामान की इंक्वायरी करनी है। ये भी तीन तरह के हैं, इन पे आपको सेपरेट वीडियो दे दूंगा। यानी किसी सामान आपको मंगाना है तो उसकी इंक्वायरी करनी है, कितने का है, डिलीवरी कैसे होगी, पेमेंट कैसे होगा। इनमें फिर एक प्लेसिंग ऑर्डर भी आता है, यानी आपको अपनी दुकान के लिए, अपनी फर्म के लिए सामान मंगवाना है तो ऑर्डर कैसे करें, मतलब कौन सा सामान कितनी, कितनी क्वालिटी का चाहिए, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें होती है। तीसरा कंप्लेंट, शिकायत भी की जाती है। आपने किसी फर्म से, किसी दुकान से कोई सामान खरीदा या दुकानदार ने किसी बड़ी दुकान से सामान खरीदा, कुछ डिफेक्टिव पीस आ गए, कोई चीज़ काम नहीं कर रही है, तो उसकी कंप्लेंट कैसे करें। तो ये दो तीन तरह के हैं, इन पर सेपरेट वीडियो आपको मिल जाएगा। और job letter एंड सीवी, यानी आप नौकरी के लिए जब आवेदन करते हो तो कि जॉब एप्लीकेशन लिखते हो, वो भी एक लेटर होता है, वो लगभग मतलब फॉर्मेट तो लगभग ऐसा ही है, लेकिन उसके साथ एक सीवी, अब सीवी रिज्यूम बायोडाटा भी अटैच किया जाता है, भी लिखा जाता है। इन पे, इन पे एक सेपरेट वीडियो मैं दे चुका हूं। तो ये तो थे लेटर के टाइप्स। अब हम देखेंगे Letters के, official Letters के फॉर्मेट और फिक्स लाइन। तो मैं बता दूं आपको साफ-साफ कि आज के वीडियो में हम इनको कवर करेंगे और इनको कवर करेंगे। इन पर वीडियो जल्द ही आ जाएगा। ये इन पर job letter सी पर ऑलरेडी वीडियो है और informal letter पर भी ऑलरेडी वीडियो है। वीडियो तो इन पे भी है, लेकिन आज थोड़ा डिटेल वीडियो होगा क्योंकि उसमें मैंने Editor को भी शामिल कर लिया, Editor को भी लिंक कर दिया उन फिक्स लाइन से, ठीक है। तो चलिए अब सबसे पहले देखते हैं official letter के फॉर्मेट। अब ध्यान से समझना, ये जो मैंने लाइन खींची है, जो बॉक्स बनाया है, ये आपकी कॉपी का पेज है। तो सबसे पहले कॉपी के पेज पे पन्ने पर दाईं ओर राइट साइड में सेंडर्स एड्रेस, भेजने वाले का पता, सिटी शहर का नाम और पिन कोड आप लिखना चाहो तो लिख सकते हो। ये चीज आपको सबसे पहले लिखनी है सभी तरह के official Letters में। अब सबसे खास बात, सेंडर्स एड्रेस का मतलब होता है आप जो स्टूडेंट एग्जाम दे रहा है वो सेंडर हो गया, भेजने वाला हो गया। अब उसका पता क्या लिखे, तो अब दो बात है, ये मोस्ट ऑफ एग्जाम में पूछा, मतलब मोस्ट ऑफ तो नहीं कह सकते, कई बार परीक्षा में दिया आता है। और ये कहां मिलेगा, यू आर मनोज, आपने देखा होगा तुम मनोज हो, हितेश हो, सविता हो, कविता हो, लिविंग रहते हुए एट 108 मनु मार्ग जोधपुर, ऐसे कुछ भी दे दिया, ठीक है। तो आपका एड्रेस कहाँ हो गया, 108 मनु मार्ग जोधपुर या जयपुर, जो भी है ना, तो ये आपका एड्रेस हो गया। अच्छा, उसने कहा यू आर मनोज, तुम मनोज हो, राइट ए लेटर, एक पत्र लिखो टू द कलेक्टर, कलेक्टर को, और मनोज के बाद सीधा कलेक्टर का जिक्र कर दिया और ये एड्रेस नहीं दिया, तो फिर ये आपको मन से लिखना पड़ेगा। तो एड्रेस लिखना बहुत आसान है, कोई दिक्कत नहीं, आप अपने मन से लिख सकते हो। मेरा कहने का मतलब है इसके फॉर्मेट में सबसे पहले, ठीक है, अपने जो पेज है उसके राइट साइड में एड्रेस आएगा। अब ये किस तरह से लिखा जाता है मैंने अगले स्लाइड में ये भी दिया है, फिलहाल आप समझो इसका फॉर्मेट में क्या-क्या चीज़ आती है। तो भेजने वाले का एड्रेस, उसके बाद में ध्यान रखना यहाँ पे आपको एक लाइन छोड़नी है, एड्रेस के बाद एक लाइन छोड़नी है, फिर आपको लिखनी है डेट। अब डेट किस तरह से लिखनी है मैंने अभी अगले format में आपको बताया है। आपको फिर से एक लाइन छोड़नी है। उसके बाद में रिसीवर्स पोस्ट। अभी रिसीवर्स पोस्ट क्या है? रिसीवर पोस्ट का मतलब है ये कहाँ मिलेगा, जब वो क्वेश्चन में कहता है राइट ए लेटर, एक लेटर लिखो to the collector, the chairman, the S H O, the superintendent of police, the C M O, जो भी अधिकारी है वो दा जरूर लगाना, दा, ठीक है, क्योंकि किसी पद से पहले द आर्टिकल जरूर आता है। तो द कलेक्टर, द चेयरमैन जो भी है वो यहाँ पे आएगा। ये रिसीवर्स पोस्ट हो गया, यानी पाने वाले का पद क्या है, तो यहाँ पे पद लिखा जाता है, पोस्ट लिखा जाता है, पोस्ट से पहले द आर्टिकल जरूर आता है। तो ये जैसे द कलेक्टर हो गया, ठीक है, इस तरह से जो भी। उसके बाद में ध्यान से समझ लेना, format के नंबर मिलते हैं। अगर आपका format सही है तो आप काफ़ी जंग जीत लेते हो। ये तो बहुत सारी बात मैं आपको आगे जाके बताऊंगा कि नंबर कैसे मिलते हैं, फिलहाल मेरा काम कर लूँ मैं। तो रिसीवर्स, रिसीवर्स पोस्ट हो गया। उसके बाद में डिपार्टमेंट एंड सिटी, वो रिसीवर जो है, वो जो अधिकारी है उसका डिपार्टमेंट क्या है। अब जैसे कलेक्टर आ गया तो द डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर, अब वो कलेक्टर जहां का भी है सीधा वो आ जाएगा। लेकिन आ गया चेयरमैन को लिखो तो आप लिखोगे द चेयरमैन, और चेयरमैन कहाँ का है, म्यूनिसिपल बोर्ड, नगर पालिका निगम का, ठीक है। जैसे आ गया मेयर तो आप लिखोगे म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन। जैसे आ गया द पोस्ट मास्टर, आप पोस्ट मास्टर को लिख रहे हो तो क्या लिखोगे, द पोस्ट ऑफिस। जैसे आ गया सीएमओ, चीफ मेडिकल ऑफिसर, तो आप क्या लिखोगे, द डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, जिला अस्पताल। तो ये वो जगह हो गई, वो प्लेस हो गया, वो डिपार्टमेंट हो गया जिसका ये प्रधान है, जिसका ये ऑफिसर है। उसके बाद में सिटी भी आप लिखोगे नीचे, जहां भी है वो तो छोटी सी बात है। सब्जेक्ट, अब सब्जेक्ट एक लाइन छोड़ करके आपको लिखना है, तो लाइन कहाँ पे छूट रही है मैं बना दूं क्या आपको? देखो ये एक लाइन छूटी, एक लाइन ये छूटी, उसके बाद एक लाइन आपको यहाँ पे छोड़नी है और एक लाइन आपको यहाँ पे छोड़नी है। ये जो, जो मैंने ये दी है, है ना, येलो में, ये लाइन छोड़ने के संकेत है, ठीक है। उसके बाद में आपको सब्जेक्ट लिखना है। सब्जेक्ट किस तरह से लिखा जाता है अभी मैं आपको बता दूंगा, क्योंकि लेटर तो कई दिन चलेंगे, लेकिन यहाँ पे मैंने वर्ड लिमिट दी है इन फाइव टू टेन वर्ड्स, ये पाँच से दस शब्दों में लिखा जाना चाहिए, पाँच में, सात में, चार में, दस में, नौ में, वो हो जाएगा, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं। उसके बाद में आपको सैल्यूटेशन लिखना है। सैल्यूटेशन का मतलब होता है उसको संबोधित करना है। तो आप संबोधित कैसे करोगे, सर अथवा मैडम, या डियर सर, ऐसा भी बोल सकते हो, ठीक है, सर अथवा मैडम। और जो business letter है उनमें सर्स लिखा जाता है, क्योंकि वो फर्म के नाम जाता है उसमें सर्स होता है, ठीक है, लेकिन मोस्ट ऑफ हम सर अथवा मैडम लिख देते हैं। अब जैसे माना कि हेडमिस्ट्रेस का आ गया, जो प्रिंसिपल है वो लेडी है तो आप मैडम लिखोगे, लेकिन मोस्ट ऑफ ये सर चल जाता है, तो डियर सर, ठीक है, या फिर डियर मैडम। उसके बाद में मैंने यहाँ पे साफ साफ लिख दिया मेन बॉडी। अब देखो ये जो आपने इसका format लिखा, ये एड्रेस वगैरह लिखा, ये रिसीवर्स पोस्ट लिखा, सब्जेक्ट लिखा, इनके नंबर ये मानो कि जैसे ये माना आपके आठ नंबर का है, ठीक है, आठ मार्क्स का है, ठीक है, तो अब बहुत सारे टीचर तो बहस करते हैं, वो बताते हैं कि ये इतने नंबर का, ये इतने नंबर का, ऐसे कोई फिक्स नहीं होता, कोई डिक्शनरी में नहीं लिखा, मतलब ऐसे कोई गाइड नहीं है कि भाई इसमें ये चीज़ है। लेकिन ये ज़रूर है कि आठ में से आप ये मानोगे छः नंबर, छः मार्क्स इस मेन बॉडी के हैं, क्योंकि इनको तो टीचर देखता ही नहीं है, वो फटाफट से यहाँ पे आता है, मेन कंटेंट यहाँ है। तो जो मेन बॉडी है ऑफ द लेटर, मैं पहले बता दूँ आपको, मेन बॉडी ऑफ लेटर, ये लेटर का मुख्य भाग है, ठीक है, मुख्य ढांचा है, जिसमें दस से पंद्रह लाइन में, कितनी लाइन है, दस से पंद्रह। अब कोई नियम नहीं है दस से पंद्रह लाइन, लेकिन जब आप लेटर लिखते हो तो पूरा जो कॉपी का पेज है वो दस से पंद्रह लाइन इसमें लिखोगे तो एक वेटेज वाला होगा। आठ दस नंबर की चीज़ है, पाँच छः लाइनों में आपको आठ दस नंबर नहीं मिलते, तो ये आठ दस से पंद्रह लाइन होनी चाहिए। बट कोई रूल नहीं है, आपके हाथ लिखते लिखते आठ लाइन पर रुक गए तो आठ पर रुक जाओ, नौ ही लाइन लिख सके तो नौ पर रुक जाओ, बट मैं बता रहा हूँ कि दस से पंद्रह लाइन आपको लगभग लिखनी चाहिए। तो मेन बॉडी ऑफ लेटर जिसमें दस से पंद्रह लाइन में समस्या या शिकायत लिखनी है। अरे आप इस कलेक्टर को पत्र क्यों लिख रहे हो, वो समस्या क्या है, वो समस्या यहाँ आप दस से पंद्रह लाइन लिखोगे कि भाई लाउड स्पीकर का शोर है, हम पढ़ नहीं पा रहे हैं, ये हमारे फ्यूचर का प्रश्न है, ठीक है, हमारे बोर्ड एग्जाम बहुत नज़दीक है, दिन रात हल्ला मचाते हैं और हम बिल्कुल भी कंसंट्रेशन नहीं कर पा रहे, पढ़ाई फोकस नहीं कर पा रहे, चार दिन बाद ही पेपर है। तो ऐसे आप उसमें समस्या लिख रहे हो कि समस्या क्या है। जैसे कि आप आ, आ, क्या बोलते हैं उसको, चेयरमैन को पत्र लिख रहे हो नगर पालिका के या नगर निगम के मेयर को पत्र लिख रहे हो कि गली मोहल्ले में गंदगी के ढेर लगे हुए हैं, स्वीपर टाइम पे नहीं आता है, गंद गंदगी की वजह से बीमारियां पनप रही हैं और बीमारियां फैल रही हैं, मच्छर पनप रहे हैं, ठीक है, दुर्गंध आती है, कीचड़ भरा हुआ है। कुल मिला के बात है कि आपको यहाँ पे समस्या लिखनी है, मेन समस्या क्या है। जैसे आप किसी व्यक्ति की समस्या का शिकायत कर रहे हो, जैसे पोस्ट पोस्ट मास्टर से पोस्टमैन की शिकायत कर रहे हो, तो वो बिल्कुल आवारा है, ध्यान नहीं देता है, ड्रिंक करता है, पत्रों को बाहर से फेंक देता है, वो नाली में गिर जाते हैं, झाड़ी में अटक जाते हैं, हमारे जो अपॉइंटमेंट लेटर हैं वो अपॉइंटमेंट के बाद मिलते हैं हमको। तो कुल मिला के बात है यहाँ पे समस्या लिखोगे और ये समस्या ही मेन बॉडी कहलाती है। उसके बाद में किसी लेटर का एक और बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट वो है कि दस से पंद्रह आठ लाइन, नौ लाइन, दस लाइन, ग्यारह लाइन लिख दिया आपने। उसके बाद में पैराग्राफ चेंज करके, देखो मैंने पैराग्राफ चेंज किया, पैराग्राफ चेंज करके एक अथवा दो लाइंस में सॉल्यूशन क्या चाहते हो आप, उसका निवारण क्या चाहते हो वो लिख दीजिए। अब देखो आपने सिर्फ समस्या समस्या बता दी कि सर ये ये सर वो जो पोस्ट मैंने सर वो ऐसा है वैसा है ये वो वो, और आप बस लिख दो कि तुम्हारा योर्स फेथफुली, ठीक है, आपको विश्वास पात्र, और आपने नाम लिख दिया। अब जो पोस्ट जो पोस्ट मास्टर है वो पढ़ रहा है उसको, अब वो कहेगा कि यार ये पोस्टमैन की शिकायत तो कर रहा है, शिकायत कर दी कर दी कर दी, अब मैं क्या करूं। अब उससे आपको जो करवाना है वो सॉल्यूशन आप क्या चाहते हो वो पैराग्राफ चेंज करके लिखा जाता है। वो क्या लिखा जाता है ये बता दूंगा।
लास्ट में यहाँ पे योर्स, सॉरी, थैंकिंग यू लिख के, जगह नहीं थी मैं नहीं लिखा, उसमें लिख दूंगा थैंकिंग यू योर्स फेथफुली, ठीक है। योर्स सिंसियरली भी लिख सकते हो, लेकिन मोस्ट ऑफ फेथफुली लिखा जाता है। और अपना नाम, नाम कौन सा जो पेपर में देगा कि you are Avinash, you are Ashok, कुछ भी नहीं दे तो एक्स वाई जेड भी कर सकते हो या कोई भी नाम लिख सकते हो, सिंबॉलिक है। अब मेन बात है कि ये जो format है ना, जो चीज़ जहाँ जैसे मैंने बताई है वैसे लिखी जानी चाहिए, इसमें बिल्कुल भी अपने मन की नहीं चलानी है, क्योंकि ये जो format है ना, ये एक तरह से फिक्स कर दिए गए हैं, निर्धारित हैं, आप इनमें अपना मन का कुछ नहीं चला सकते हो। बाकी इतना कह सकता हूँ कि जो कॉपी का एक पेज है ना, उसमें आपका फ्रेश एक लेटर दमदमाता हुआ दिखना चाहिए। मेन बॉडी में आठ दस लाइन ऐसे है ना, काटा पीटी मत करना, ऐसे कट कर दिया वट कर दिया, ठीक है। अब ये देखो, हालांकि मैंने पूरा लेटर नहीं लिखा है, पूरे लेटर में अगले क्लास में अगले वीडियो में बताऊंगा। और सबसे मेन बात Fix lines, ठीक है, ये आपको महेश गुरुजी के पास ही मिलती है। तो देखिए, जैसे आपका एग्जाम में क्वेश्चन आया कि कलेक्टर को पत्र लिखो कि लाउड स्पीकर्स पर बैन लगाए, तो इसका मैंने एक format बताया। देखो यहाँ पे तो मैंने लिखा कि सेंडर्स वगैरह, यहाँ पर मैंने वो चीज़ें लिखी दी डायरेक्टली। जैसे देखो यहाँ पे मैंने एड्रेस लिखा 105 अशोक नगर। अब ध्यान रखना, अगर एग्जाम में आया तो वही लिखना पड़ेगा, अन्यथा कोई भी एड्रेस लिख सकते हो, कहीं का भी कोई फर्क नहीं पड़ता। तो 105 कॉमा अशोक नगर जयपुर और 302001, ये पिन कोड नंबर है। पिन कोड नंबर कुछ भी लिख सकते हो, किसी भी सिटी का कोई मतलब नहीं, सिंबॉलिक होता है, मतलब एग्जामिनर चेक नहीं करेगा। फिर यहाँ पे मैंने एक लाइन छोड़ी है, फिर एक लाइन, फिर ये को अब डेट कैसे लिखनी है, 2 जनवरी 2024। आप ऐसे कभी मत लिखना 2 और 4 और 2024, ऐसे नहीं, या फिर 2 4 24, ये दोनों ही गलत तरीके हैं। इस तरह से आपको डेट बिल्कुल भी नहीं लिखनी है। और ऐसे ही मत लिखना कि डेट, ध्यान करना डेट और फिर 2 और 4 और 24, ये भी मत लिखना, डेट शब्द मत लिखना, डायरेक्ट डेट लिखना। वो तरीके, उसके दो तरीके हैं। एक तो आपने ऐसे लिखा जो भी डेट है, जैसे 5 और जून और 2024 ये, या फिर आप ऐसे कर सकते हो जैसे इसी डेट को मैं लिखूँ जनवरी और उसके बाद जीरो दो दो हज़ार तेईस चौबीस, ठीक है। आप जनवरी को पहले लिख दो, उसके बाद जीरो दो, जैसे मैंने लिख दिया कि जनवरी दो दो हज़ार चौबीस या फिर 2 जनवरी 2024, ठीक है। अब जैसे 5 जून 2024 इसको लिखो तो आप ऐसे लिखो जून और 5 2024। अब देखो जो तारीख है उसके बीच में और इस जो साल है उसके बीच में कॉमा जरूर लगा देना, ठीक है। बस ये format है दो, और किसी format में मत लिखना, ये थोड़े स्टैंडर्ड format है। अच्छा, उसके बाद में अब ऐसा देखो पक्के कोई नियम नियम नहीं है, बट ये थोड़े से एडवांस चीज़ है। अब आप ऐसे लिख कर जाओगे तो कोई आपको कोई मना थोड़ी करेगा, ठीक है, पर वो एग्जाम में सोचेगा कि यार पता नहीं है क्या, थोड़ा ऐसा लिखना चाहिए, यही बात है। हाँ, तो ये एड्रेस हो गया, डेट हो गया। उसके बाद एक लाइन छोड़ो, फिर उसके बाद द कलेक्टर, मैंने जैसे कलेक्टर का सिंबॉलिक लिया तो कलेक्टर यहाँ पे पद हो गया और जयपुर। आप ऐसे भी लिख सकते हो द डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर जयपुर। उसके बाद में एक लाइन छोड़ो, फिर सब्जेक्ट। सब्जेक्ट में जैसे देखो for the for ban the loud speakers during exams, परीक्षाओं के दौरान लाउड स्पीकर्स पर बैन लगाने के लिए। For sanitary condition, sanitary condition पर, for ban the wine shop, wine shop पर बैन लगाने के लिए। जैसे आप स्कूल के प्रिंसिपल को लिख रहे हो, जैसे फोर सेक्शन चेंज के लिए, तो for section change, for extra classes in English, English में एक्स्ट्रा क्लास करवाने के लिए, for arrange the fresh water, fresh water arrange करने के लिए, तो फोर आएगा और उसके बाद में दो चार वर्ड लिख देना जो काम के हों, जिनके ऊपर वो क्वेश्चन पूछा जाता है। यह सब्जेक्ट हो गया। उसके बाद में एक लाइन छोड़ना, फिर सर लिखना, या फिर लाइन मत छोड़ना, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, छोड़ दोगे तो अच्छा लगेगा। तो सर क्या हो गया अपना, सैल्यूटेशन हो गया, सम, अभिवादन हो गया, संबोधन हो गया। उसके बाद में ये लाइन फिक्स है। अब सिर्फ इसमें तो ये लाइन फिक्स बताइए तो सब में ही फिक्स है। ये तो शुरुआत ऐसे होगी, हम कह सकते हैं कि बिगिनिंग लाइन है जो हर official Letter में आएगी। बिगिनिंग यानी शुरुआती लाइन है जो हर लेटर official Letter में आती है। तो विद मोस्ट रेस्पेक्टफुल्ली, नम्र निवेदन करते हुए, अति सम्मान के साथ, आई वांट टू ब्रिंग, मैं लाना चाहता हूँ, योर काइंड नोटिस, आपका ध्यान, अबाउट द प्रॉब्लम ऑफ, समस्या के बारे में। क्या की समस्या है, द लाउड स्पीकर्स की समस्या है, ठीक है। ये अब इसके बाद में देखो चल रहा है, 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 आठ से दस या बारह लाइन्स, क्योंकि दो तो खत्म हो गई तो मैंने आठ भी लिख दिया, आठ लाइन, दस लाइन, बारह लाइन, ठीक है, बारह तेरह लाइन लगभग ये इतना दिखे, ये लगभग इत, इतना होना चाहिए मेन बॉडी, तब जाके नंबर अच्छे मिलते हैं। तो आठ दस बारह लाइन आपको क्या करना है, समस्या बतानी है, समस्या बतानी है कि आपको किस तरह से इरिटेट कर रहे हैं। कुछ लोग ट्वेंटी फोर आवर बजाते रहते हैं, बहुत तेज़ आवाज़ में बजाते हैं, ठीक है, हमारा कंसंट्रेशन नहीं बन पा रहा है, हमारा एग्जाम बहुत नज़दीक है, हम कैसे पढ़ें, वो दिन रात हल्ला मचाते हैं। मतलब इस तरह की जो बातें हैं वो कंटेंट, मेन कंटेंट वही होता है, उसी पर नंबर मिलते हैं। उसके बाद में क्या करना है, पैराग्राफ चेंज करना है, और वो सॉल्यूशन वाली जो लाइन है वो फिक्स है। कौन सी, देखो पैराग्राफ चेंज करके, यानी आपने समस्या बता दी तो पैराग्राफ चेंज करके एक अथवा दो लाइन में सॉल्यूशन क्या चाहते हो। आपने समस्या तो बता दी, लेकिन अधिकारी कहेगा मैं करूं क्या, तो सर बैन लगाओ ना, सर इस मामले में ध्यान दो ना। अब ये मैंने फिक्स बना रखी है, ये, ये आप किसी भी official Letter में इस तरह से लिख सकते हो, please look into the matter, कृपया इस मामले में ध्यान दो। कौन से मामले में, जो आपने ऊपर लिखा, जो समस्या आपने बताई उसमें ध्यान दो, इमीडिएटली, तुरंत, तो कृपया इस मामले में तुरंत ध्यान दो। And take a needful action, take ए नीडफुल एक्शन, और आवश्यक कार्रवाई करो। आप चाहो तो ऐसे लिख सकते हो, please look into the matter immediately, कृपया इस मामले में तुरंत ध्यान दो, and ban the loud speakers, और लाउड स्पीकर्स पे बैन लगाओ, ठीक है। या फिर आप वो मत लिखो, आप डायरेक्ट ही लिख सकते हो किसी भी official letter में कि भाई हमने जो समस्या बताई इस मामले में आप ध्यान दो और एक आवश्यक कार्रवाई करो। अब जो भी आपको उचित लगे, ठीक है, आप क्या अपने, अपने एंड से आप क्या उसका सॉल्यूशन करना चाहते हो वो कर दो आप, हमें सॉल्यूशन चाहिए इस समस्या का। तो लेटर हमेशा दो पार्ट में होगा, एक मेन बॉडी जिसमें आप समस्या लिखते हो, दूसरा ये वाली लाइन जिसमें आप सॉल्यूशन चाहते हो। ये लाइन इससे भी बड़ी काम की है क्योंकि इसमें आप ये बता रहे हो कि सर हमें इसका सॉल्यूशन ये चाहिए। उसके बाद में थैंकिंग यू, धन्यवाद देते हुए, योर्स फेथफुली, आपका विश्वास पात्र, जो भी एग्जाम में नाम दिया कि यू आर ये यू आर वो, नहीं तो फिर कोई भी नाम लिख दो राम नरेश, ठीक है। तो ये लगभग मैंने खाका सा बना दिया। अब यहाँ पे ये 8-10 बार लाइन मिसिंग है और ये और लिखी जाती तो ये पूरा एक पेज कवर होता। जो हमारे official Letters हैं, जो शिकायती पत्र हैं, आप चाहो तो देखिए मैं आपको फोर्स नहीं कर रहा, ये जुगाड़ है, एक जुगाड़ बनाया है मैंने, ठीक है, कि आप इन लाइनों से अपना काम चला सकते हो। कैसा भी शिकायती पत्र आए किसी official letters fix line for a bad situation, किसी खराब स्थिति के लिए। तो देखिए अब इसमें केवल मैंने मेन बॉडी ली है, जो ऊपर एड्रेस वगैरह जो format है उस पर ध्यान नहीं दिया, बस मेन चीज़ ये है। तो देखिए sir with most respectfully, sir नम्र निवेदन करते हुए, या सर विद हम्बल रिक्वेस्ट, ठीक है, वो पहले वाला एक ही बात है। I want to bring your kind notice, मैं आपका ध्यान लाना चाहता हूँ अबाउट द प्रॉब्लम ऑफ, समस्या के बारे में। अब जो समस्या है उसको लिख दो, जैसे अभी क्या समस्या थी, सैनिटरी कंडीशन, सफाई व्यवस्था, या वाइन शॉप, या इंक्रीजिंग थेफ्ट्स एंड क्राइम, बढ़ती हुई चोरियां, या problem of loud speakers in our locality, colony या टाउन। अब देखो ये ऑब्लिक में तीन चीजें, तीनों को एक साथ मत लिखना। जो क्वेश्चन में आया लोकलिटी आया तो लोकलिटी लिख दो, तुम्हारे कॉलोनी की बात है तो कॉलोनी लिख दो, और शहर की बात है तो शहर लिख दो, ठीक है, टाउन। तो ये ऑब्लिक ऑब्लिक करके मैंने लिख दिया। यहाँ पर आपको क्या लिखना है, जो आपने सब्जेक्ट में लिखा वो चीज, जिसके ऊपर क्वेश्चन है, जो मेन प्रॉब्लम है वो। दिस कॉज, ये चीज पैदा करती है क्या, जो समस्या आपने लिखी इसकी वजह से दिस कॉज ये चीज पैदा करती है मच, बहुत अधिक, इनकन्वीनियंस, बहुत अधिक असुविधा, इनकन्वीनियंस होती है असुविधा, ठीक है, कन्वीनियंस सुविधा, इनकन्वीनियंस असुविधा, तो ये चीज बहुत असुविधा पैदा करती है। टू द रेजिडेंट्स, रेजिडेंट्स होते हैं निवासी, ऑफ दिस एरिया, इस क्षेत्र के, तो इस क्षेत्र के रेजिडेंट्स को, निवासियों को ये चीज बहुत ही असुविधा दे रही है। क्या, जो यहाँ पे गंदगी फैली हुई है, जो यहाँ पे वाइन शॉप है, जो चोरियां बढ़ रही हैं, सड़क में गड्ढे हो रहे हैं, सड़क टूटी हुई है, या इलेक्ट्रिसिटी नहीं आ रही है, या लाउड स्पीकर्स का शोर है, ठीक है। We are suffering a lot, हम बहुत अधिक पीड़ित हो रहे हैं, परेशान हो रहे हैं, ग्रसित हैं, ए लॉट बहुत अधिक, ड्यू टू के कारण। अब उस समस्या को दोबारा लिख दो भाई, एग्जामिनर जब कॉपी चेक करा तो एक दो बार तो उसको दिखे वो वर्ड जिसके ऊपर आप लेटर लिख रहे हो, तो जो समस्या आपने यहाँ लिखी उसी को आप यहाँ पे दोबारा लिख दो, ठीक है। जैसे इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लम है तो इलेक्ट्रिसिटी फेलियर।
तो we are suffering a lot due to electricity failure, we are suffering a lot due to loud speakers noise during our exams, we are suffering a lot, lot due to broken roads या, अ, ब्रोकन या फिर ब्रोकन स्ट्रीट लाइट्स, ठीक है। जो भी समस्या है उसको दोबारा लिख दो, जो यहाँ लिखा, जो सब्जेक्ट में लिखा, जो यहाँ लिखा, उसको यहाँ पे एक बार और लिख दो। दिस इज, ये क्या, ये वाली बात, ये समस्या, this is day to day problem, ये दिन प्रतिदिन की समस्या है। वी आर फोर्स्ड, हम बाध्य हैं to live a hellish life, एक नरकीय जीवन। अगर सड़क टूटी हुई है तो भी नरकीय जीवन है, लाइट नहीं आ रही है तो भी नरकीय जीवन है, लाउड स्पीकर बहुत हल्ला कर रहे हैं तो भी नरकीय जीवन है, वाइन शॉप है तो भी नरकीय जीवन है, तो जो भी, या फिर गंदगी फैली हुई है तो वो नरकीय जीवन है ही है। तो हम नरकीय जीवन जीने को मजबूर हैं। Now it's going above our patience, अब बात हमारे धैर्य से ऊपर जा रही है, मतलब काफ़ी धैर्य हमने रख लिया, इस समस्या को काफ़ी झेल लिया, तो now it's going above our patience, अब ये हमारे धैर्य से बाहर जा रही है। We have complaint it many times, हमने इसकी कई बार शिकायत की, कंप्लेंट कर दो इसको। We have complaint it many times, हमने इसकी कई बार शिकायत की, बट नो वन लिसन्स, लेकिन कोई भी सुन, नहीं सुनता है, कोई ध्यान नहीं देता है। मंथ्स हैव पास्ड, महीने गुजर गए, विदाउट एनी सॉल्यूशन, बिना किसी समाधान के, तो बिना किसी समाधान के महीने गुजर गए इसी स्थिति में, जो स्थिति, जो प्रॉब्लम आपने बताई यहाँ पे और यहाँ पे। You are our last hope, आप हमारी अंतिम आशा हो। जिस अधिकारी को लिख रहे हो उससे कह रहे हो आप हमारी अंतिम आशा हो। तो ये भैया फिक्स लाइन, फिक्स लाइन है, जो जुगाड़ है, फिक्स लाइन का जुगाड़ बनाया आपके लिए कि भाई स-, किसी बैड सिचुएशन के लिए जो जो मैं अभी जिक्र कर रहा था उन उन समस्याओं पर लेटर आए तो आप इनसे अपना काम चला सकते हो। देखो ये तो फिक्स लाइन है, आप इनसे अपना काम चला सकते हो, लेकिन यदि आपको सही कंटेंट लिखना है, हालांकि ये गलत नहीं है, बहुत दिमाग लगा के फिक्स किया आपका काम चल जाएगा, लेकिन फिर भी आप जो लेटर है उसी के आधार पर समस्या लिखना चाहते हो, उसी मेन बॉडी में वही बात लिखना चाहते हो जो कि रिक्वायरमेंट है, तो उसके लिए मैं अक्सर कहता हूँ आपकी जो गाइड है, जो पासबुक है, कुछ भी है, उसमें जितने भी Letters है ना, उन सबको कम से कम पढ़ तो लो यार, तो कंटेंट आ जाएगा कि इस वाले लेटर में ये लाइनें लिखी जानी है, इस वाले लेटर में। और हम क्या करते हैं कि format देख लिया, अब लेटर जैसा आएगा मैं लिख दूंगा। हमारा जो मैटर है ना वो दो मिनट में खत्म हो जाता है, दो लाइनों में खत्म हो जाता है, लाइनें खत्म हो जाती है, कुछ सोचता ही नहीं दिमाग, क्यों नहीं सोचेगा, अरे कंटेंट भी तो है कोई चीज़ यार। तो वहां पे जाओ और सारे के सारे Letters को दो से तीन बार पढ़ लो, तो कच्चा मटेरियल आपको मिल जाएगा। एक बार कच्चा मैटर अपने दिमाग में पता है कि ये लाइन लिखी जाएंगी तो टूटी फूटी हम लिख सकते हैं। और फिर कितना बड़ा जुगाड़ दे रहा हूँ आपको, जुगाड़ भी दे दिया, आप इससे भी काम चला सकते हो, ठीक है। बट ऐसा नहीं है कि ये बहुत तगड़ी चीज़ है, ठीक है, तगड़ी चीज़ तो भाई वही है कि जो लेटर उसके अनुसार लिखो, लेकिन ये काम चलाने वाली बात है, ठीक है। तो हाँ, तो ये जो फिक्स लाइन है ये तो किसी बैड सिचुएशन के लिए है। और अब हम देखते हैं Official letter fix line against a person, किसी व्यक्ति के खिलाफ शिकायत अगर आप कर रहे हो, किसी एम्प्लॉय के खिलाफ अगर आप शिकायत कर रहे हो, जैसा कि मैंने आपको बताया था शुरू में, पर्सन कौन कौन से होते हैं जिनके खिलाफ शिकायत होती है मोस्ट ऑफ, जैसे कि आप पोस्ट मास्टर को पत्र लिख रहे हो, पोस्टमैन के खिलाफ शिकायत करते हुए, आप प्रिंसिपल को पत्र लिख रहे हो लाइब्रेरियन के खिलाफ शिकायत करते हुए, या फिर पियोन के खिलाफ शिकायत करते हुए। तो ये कुछ ऐसे एम्प्लॉयज हैं जो कि नीचे लेवल पे आते हैं, तो ये थोड़े आलसी निकम्मे हो जाते हैं, तो इनके खिलाफ हम किसी अधिकारी को शिकायत करें तो ये फिक्स लाइन है, ठीक है। जैसे मेन बॉडी लिखी है मैंने, पूरा लेटर नहीं लिखा। Sir with most respectfully, sir नम्र, विनम्र निवेदन करते हुए, I want to bring your kind notice, मैं आपका ध्यान लाना चाहता हूं। अगेंस्ट विरुद्ध द, अब यहां पे जो भी है अगेंस्ट द पोस्टमैन, ठीक है, against the librarian, against the peon of our locality, या फिर पोस्टमैन ऑफ our locality, हमारे मोहल्ले का या ऑफिस का। अब जैसे स्कूल है, स्कूल क्यों लिखा, जैसे librarian of our school, peon of our school, ठीक है, या फिर जैसे against the postman of our locality, हमारे लोकलिटी का, जैसे पियोन ऑफ our office, हमारे ऑफिस का पियोन, तो जो भी है वो, ये ऑब्लिक ऑब्लिक करके मैंने लिख दिए तीनों चीज, आप तीनों को मत लिखना, एक लिखना। His behaviour is not good, उसका व्यवहार अच्छा नहीं है। He is not sincere to his duty, वो अपनी ड्यूटी के प्रति सिंसियर नहीं है, कर्तव्य परायण नहीं है, मतलब ड्यूटी ठीक से नहीं करता। He drinks wine and abuses, वो शराब पीता है और गालियां देता है। He never comes on time, time वो कभी समय पर नहीं आता है, मतलब जो अपने जॉब है, काम है, प्रोफेशन है, उस पर वो कभी भी टाइम पर नहीं आता है। If we ask him something, यदि हम उससे कुछ कहते हैं, ही थ्रेटन्स, वो धमकी देता है। यदि हम उससे कुछ बोले ना कि तू काम किया कर, तो वो थ्रेटन्स, धमकी देता है। ही ऑलवेज लुक्स एनोइंग, वो हमेशा नाराज सा प्रतीत होता है। एनोइंग होता है चिड़चिड़ा होना, नाराज होना, वो हमेशा नाराज सा लगता है। एंड फाइट्स, और लड़ता है विद अस, हमारे साथ। We have complaint against him many times, हमने उसके खिलाफ कई बार शिकायत की, बट नो वन लिसन्स, लेकिन कोई नहीं सुनता है। You are our last hope, आप हमारी अंतिम आशा हो। ये लाइन उसमें भी थी, इसमें भी थी। तो इन लाइनों से आप अपना काम चला सकते हो और दो चार लाइन अपने दिमाग से और भी लिख सकते हो। उसके बाद फिर देखो पैराग्राफ चेंज करके सॉल्यूशन क्या चाहते हो, फिर से वही लाइन आ गई, please look into the matter immediately and take a needful action, क्या इस मामले में तुरंत ध्यान दो और आवश्यक कार्रवाई करो। या फिर therefore I request you to, therefore I request you to look into the matter immediately, आप चाहो तो वो ले लो, ये ले लो, एक ही बात है। थैंकिंग यू योर्स फेथफुली। तो ये किसी पर्सन, किसी व्यक्ति के खिलाफ शिकायत करने का एक फिक्स लाइन है, आप इनको काम में ले सकते हो अगर आपके एग्जाम में आता है तो, ठीक है। अब ये तो हो गया हमारे official Letters, ठीक है। official Letters का मामला क्लोज यहीं पे, बाकी और जो तैयारी है वो आप अपनी गाइड से, बुक से कर सकते हो। यहाँ पे सिर्फ फॉर्मेट वगैरह आपको बता दिए। अब आता है letter to Editor. Editor होता है संपादक। अभी संपादक कहाँ होता है? किसी न्यूज़पेपर का संपादक। जैसे कि न्यूज़पेपर छपता है, उसका जो फाइनल अथॉरिटी है, सबसे बड़ा अधिकारी है, वो एक संपादक होता है, जो रिलीज करता है उसको लास्ट में, सारी खबर वबर चेक करता है क्या क्या छापना है, वही सेलेक्ट करता है कि ये छपेगा ये नहीं छपेगा।
तो उसका ये फॉर्मेट है। अब सबसे पहले समझो कि हम इसको पत्र लिखते क्यों हैं, ये बात जानने वाली है। तो देखो, इनमें और official Letter में कोई अंतर नहीं है। मुद्दा यह है कि दोनों में ही आप, आप किसी समस्या से परेशान हो, किसी बैड सिचुएशन से परेशान हो, किसी व्यक्ति से परेशान हो, तो आप उस अथॉरिटी को, अधिकारी को एक पत्र लिख रहे हो कि साहब ठीक करो, हम परेशान हैं इस व्यक्ति से, इस समस्या से। अब होता क्या है कि वो ध्यान नहीं दे रहे, तो आपने बहुत सारी चिट्ठी लिख दी, ठीक है, मेयर को लिख दी, आपने कलेक्टर को लिख दी, कोई सुनवाई नहीं हो रही। तो आपके पास एक तरीका और भी है, आप अपनी समस्या को किसी अखबार के संपादक को लिखते हो, ठीक है, और उसे रिक्वेस्ट करते हो कि कृपया ये जो प्रॉब्लम है हमारे गली मोहल्ले में, ये जो वाइन शॉप है, ये जो चोरियां है, क्राइम है, कुछ भी है, है ना, इलेक्ट्रिसिटी फॉल्ट है या ब्रोकन रोड्स है या ब्रोकन स्ट्रीट लाइट्स है, उसके लिए हम जो आपको समस्या बता रहे हैं इसको आप अपने अखबार में छापिए ताकि अधिकारियों की नज़र में आए और फिर इसका सॉल्यूशन हो जाए। ये तुम्हारा लेटर, letter to Editor है, मतलब किसी अखबार के संपादक को अपनी किसी समस्या को बताना। हालांकि ये थोड़ा सा बड़ा रूप है, आप अपने किसी, अ, विचारों को भी दे सकते हो, जैसे आतंकवाद पे विचार है, है ना, जैसे भ्रष्टाचार पे जो विचार है, कृपया मेरे इन विचारों को पब्लिश कीजिए ताकि ये सरकार के संदर्भ में आए, अधिकारी इन पे एक्शन ले इस समस्या पर, इस तरह की बात। लेकिन हमारे सिलेबस में मोस्ट ऑफ official Letter ही है ये। वहां पे आप किसी अधिकारी को डायरेक्ट कर रहे हो कि इसको ठीक करवाओ, यहाँ पर आप इनडायरेक्टली अखबार के Editor को बोल रहे हो कि कृपया इसको आप पब्लिश कीजिए अपने अखबार में, अपने रेपुटेड एस्टीम न्यूज़पेपर में, ताकि अधिकारियों की नज़र में मुद्दा आए। और आपने देखा भी होगा कि आपके गली मोहल्ले में कोई समस्या है, अगर वो न्यूज़ में आ गई, अखबार में छप गई, तो उस पर तुरंत एक्शन होता है, वो लीडर्स की पॉलिटिशियन की नज़र में, अथॉरिटी की नज़र में आता है और उसको ठीक करवा देते हैं। तो ये है, तो इसका जो format है वो ये है कि इस देखो सबसे पहले तो आएगा एड्रेस, तो लेटर कैसा भी हो सबसे पहले एड्रेस आता ही है, उसके बाद डेट आएगी, डेट के बाद में फिर यहाँ पे The Editor ही आएगा। क्या आएगा? The Editor. अब यहाँ पे द चेयरमैन ये नहीं आएगा क्योंकि letter to Editor है, तो यहाँ पे The Editor आएगा। अब Editor के नीचे न्यूज़पेपर का नेम, मैंने क्या लिखा? न्यूज़पेपर नेम। आपको ऐसे न्यूज़पेपर नेम नहीं लिखना है, आप पेपर में जो न्यूज़पेपर का नाम आए, जैसे Times of India, Hindustan Times, Hindu, जो भी अखबार का नाम है, जैसे दैनिक भास्कर है, राजस्थान पत्रिका, कोई भी है, दैनिक नव, नवजागरण है, दैनिक नवज्योति है, पंजाब केसरी है, तो the Editor the Times of India, the Editor the Hindustan, the Editor the Hindu, the Editor the Dainik Bhaskar, जो भी अखबार का नाम है वो, और वो जहां से छपता है उस शहर का नाम लिख दो, ठीक है। जैसे जहां तक न्यू दिल्ली से तो न्यू दिल्ली लिख दो, दैनिक भास्कर जयपुर से लिख दो, कहीं से लिख दो। उसके बाद में सब्जेक्ट सेम है, सब्जेक्ट जैसा आप वहां लिख रहे थे वैसे इसमें सब्जेक्ट लिख रहे हो, कंप्लेनिंग अबाउट, शिकायत करते हुए इस बारे में ये। सर अब देखो जो अंतर है वो यहां पे है, वहां पे क्या, क्या लिख रहे थे आप, ये लिख रहे थे जैसे कि with most respectfully I want to bring your kind notice, वो वाली लाइन इसमें नहीं देनी है। विद हम्बल रिक्वेस्ट वाली लाइन नहीं देनी है। ये लाइन का ही फर्क है बस। अगर एडिटर को आया तो देखो यहाँ पे एडिटर चेंज हुआ, बस एक ही चेंज हुआ, सब्जेक्ट जो कि तो है सर आ गया, सैल्यूटेशन वगैरह सब कुछ वही है, लेकिन इस लाइन का अंतर है, इस लाइन को आपको इनमें फिक्स देना पड़ेगा। तो चलो मैं पढ़ देता हूँ। थ्रू, थ्रू होता है माध्यम से, द कॉलम, कॉलम होता है अखबार का कोई पेज। अखबार में बहुत सारे कॉलम होते हैं कि भाई इसमें ये खबर आएंगी राष्ट्रीय, इसमें स्थानीय खबर आएंगी, क्षेत्रीय, वो अलग अलग कॉलम, ये खेल का कॉलम है, तो कॉलम एक खास पन्ना होता है, पेज होता है अखबार का। तो through the column of your esteemed newspaper, तो आपके एस्टीम्ड होता है प्रतिष्ठित, जाना पहचाना, यहाँ पर रेपुटेटेड भी लिख सकते हो, मतलब बहुत ही प्रसिद्ध। तो आपके एस्टीम्ड यानी जाने पहचाने प्रसिद्ध अखबार के कॉलम के माध्यम से आई वांट, मैं चाहता हूं, टू शेयर, बांटना, माई कंसर्न, मेरी परेशानी को, माई प्रॉब्लम भी लिख सकते हो, कंसर्न होती है परेशानी, समस्या, माई प्रॉब्लम मेरी समस्या को, टू द अथॉरिटीज, अथॉरिटीज के साथ मैं शेयर करना चाहता हूं। तो आपके प्रतिष्ठित अखबार के माध्यम से, आपके प्रतिष्ठित अखबार के कॉलम के माध्यम से मैं मेरी जो समस्या है, जो परेशानी है, उसको अथॉरिटीज के साथ, अथॉरिटी की जगह आप ऑफिसर्स भी लिख सकते हो, ऑफिसर्स के साथ, अथॉरिटीज के साथ शेयर करना चाहता हूं। अबाउट द प्रॉब्लम ऑफ, समस्या किस बारे में है, अब वो समस्या जिस बारे में, उस समस्या को लिख दो। अब आठ से दस लाइन्स में समस्या लिखो, ठीक है, official Letters की तरह मैंने लिख भी दिया, जैसे वहां पर लिख रहे थे ना वही लिखो, और आप चाहो तो फिक्स लाइन से भी जुगाड़ चला सकते हो। मतलब समस्या वही है आपकी कि हमारे यहाँ पे गंदगी फैली हुई है और वो स्वीपर टाइम पर नहीं आता, और गंदगी के ढेर लगे, मच्छर पनप रहे हैं, ये सड़कें टूटी हुई है, एक्सीडेंट हो रहे हैं, चोरियां बढ़ रही है, ठीक है, एक महीने में तीन चोरी हो, जो भी आपकी समस्या है उन समस्याओं का जैसे वहां लिख रहे थे वैसे के वैसे लिख दो। उसके बाद में फिर अगला जो हमको, अब देखो मैंने क्या कहा था, लेटर के जो मेन बॉडी इसमें टू पार्ट्स है, एक में समस्या लिखते हो, फिर दूसरी में समाधान चाहते हो। जो समाधान चाहते हो एक, एक दो लाइन होती है, वो पैराग्राफ चेंज करके, अब पैराग्राफ चेंज करके इसमें थोड़ा अलग आएगा, तो वो ये है, please look into the matter नहीं आएगा, प्लीज पब्लिश इट, कृपया इसको पब्लिश कीजिए, सो दैट ताकि अथॉरिटीज, अधिकारी या officers may take an action in this matter, ताकि अधिकारी अथॉरिटी इस मामले में एक एक्शन ले सके। मतलब यहाँ पे तो आपने क्या कहा कि आप, आपके प्रतिष्ठित अखबार के माध्यम से मैं अधिकारियों के साथ अपनी समस्या को शेयर करना चाहता हूँ, समस्या ये है और समस्या लिख दी। फिर आप यहाँ पे ये कह रहे हो कि आप उससे ये नहीं कह सकते संपादक से, उसकी इतनी औकात नहीं है कि तुम इसको ठीक कर दो, वो, वो कैसे ठीक कर सकता है, अधिकारी थोड़ी है। आप उससे क्या कह रहे हो, कृपया इसे आप पब्लिश कीजिए अपने अखबार में, आप चाहो तो उसमें न्यूज़पेपर में लिख सकते हो, please publish it in your newspaper, चलो कोई दिक्कत नहीं, वो समझ जाएगा न्यूज़पेपर में ही होगा। तो कृपया प्लीज पब्लिश इट, कृपया इसको पब्लिश कीजिए, सो दैट ताकि अधिकारी इस पर ध्यान दे सकें। आप मेरी इस जो खबर है, जो बात है, जो घटना है, जो मैंने आपको लिखाई समस्या है, इसको आप छाप दो ताकि अधिकारी इस पर एक्शन ले सकें। उसके बाद में थैंकिंग यू, धन्यवाद देते हो, योर्स फेथफुली, आपका विश्वास पात्र, और जो भी नाम पेपर में आए वो आप नाम लिख सकते हो, एक्स वाई जेड करके लिख सकते हो। तो इस तरह से जो ऑफिसर, जो सॉरी, जो informal letter है वो कुल चार तरह के हैं।
दो तरह के कवर करवा दिए, official Letters, शिकायती पत्र, अधिकारियों के पत्र, और letter to editor. Letter to editor की तो हवा निकल गई होगी, पता नहीं इसको क्या समझ रखा था। अरे वही चीज है, बस थोड़ा सा स्थान चेंज हो गया। वहां पे अधिकारी को लिख रहे थे डायरेक्ट, यहाँ पे आप किसी पब्लिक एडिटर को लिख रहे हो, उसके थ्रू आप चाहते हो कि समस्या सॉल्व हो जाए, वो छाप देगा, मुद्दा बन जाएगा, हाईलाइट हो जाएगी प्रॉब्लम और वो सॉल्व हो जाएगी। तो इस तरह से दो तरह के हो गए। अब बचे अपने business letter, फॉर्मल में business letter बचे, वो करवाएंगे, और साथ में सीवी जॉब एप्लीकेशन, वो भी अच्छी चीज़ है, वो करवाएंगे। तो ठीक है, ओके बाय।